डॉक्टर साहब, मेरी मम्मी के पेट में रोज़ दर्द होता है, आप देख लीजिए इनको क्या प्रॉब्लम है।
बेटा तुम आए हो अपनी मम्मी के साथ में, तुम्हारे पापा क्यों नहीं आए?
डॉक्टर साहब, मेरे पापा फौज में हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं है, इसीलिए मैं ही लेकर आ गया अपनी मम्मी को।
हाँ तो मैडम, कुछ ज़्यादा ही दर्द होता है तुम्हारे पेट में।
अरे डॉक्टर साहब, अब मैं तुम्हें क्या बताऊं, मेरे पेट में इतनी तेज दर्द होता है कि मैं पूरी लोट-पोट हो जाती हूँ।
डॉक्टर साहब, मेरी मम्मी बिल्कुल ठीक बोल रही हैं, उनके पेट में ना कुछ ज़्यादा ही दर्द होता है।
बेटा चिंता मत करो, तुम्हारी मम्मी के पेट में कैसा भी दर्द हो हम उनका बहुत अच्छे से उपचार करेंगे। और हम दर्द के ही डॉक्टर हैं, हर तरीके का दर्द खत्म कर देते हैं।
तो ठीक है डॉक्टर साहब, आप मेरी मम्मी को जल्दी से ठीक कर दीजिए।
ठीक है बेटा, आप मेरे पास आ जाइए और मुझे दिखाइए। बेटा तुम्हारी मम्मी को तो बहुत भयंकर परेशानी है, लेकिन वो सब जानने के लिए ना मुझे इन्हें अल्ट्रासाउंड कक्ष में लेकर जाना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, आपको मेरी मम्मी को जहाँ पर भी ले जाना हो आप वहाँ पर ले जाइए, लेकिन मेरी मम्मी को ना ठीक कर दीजिए।
हाँ हाँ बेटा, बिल्कुल चिंता मत करो तुम, तुम्हारी मम्मी को हम बिल्कुल ठीक कर देंगे। तो मैडम चलिए आप मेरे साथ।
ठीक है बेटा, तू यहीं पर बैठ, मैं अल्ट्रासाउंड करवा कर आती हूँ।
ठीक है मम्मी। अब मम्मी तो चली गई, जल्दी से पापा को फ़ोन करके यहाँ पर बुला लेता हूँ।
डॉक्टर साहब, आपने तो मेरे बेटे से बोला था कि आप मेरा अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए लेकर जा रहे हो, लेकिन आप तो अपने बेडरूम में लेकर आए हो।
देखो मैडम, ज़्यादा अनजान बनने की कोशिश मत करो। मैं तुम्हारे इशारों से समझ गया था कि तुम्हारे पेट में कौन सा दर्द है और इस दर्द को ख़त्म करने का उपचार मेरे पास बहुत अच्छा है।
पापा आप ना जल्दी से स्टार हॉस्पिटल पर आ जाओ, मम्मी ना डॉक्टर के साथ अंदर चली गई हैं।
अच्छा बेटा, चल ठीक है, फिर मैं आता हूँ।
पापा जल्दी आना।
हाँ आता हूँ बेटा।
ठीक है पापा।
तो इतने भी समझदार डॉक्टर होते हैं क्या?
अरे हम तो उन डॉक्टरों में से हैं जो उड़ती चिड़िया के पर गिन लें, तो फिर हम तुम्हारी फीलिंग्स को कैसे नहीं समझेंगे।
अच्छा, अब समझ ही गए हो तो अच्छे से ट्रीटमेंट कर देना मेरा।
बिल्कुल चिंता मत करो मैडम, बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट करूँगा तुम्हारा। चलो चलकर बेड पर बैठो।
ठीक। डॉक्टर साहब, जब मैं आपके पास पहली बार दवाई लेने के लिए आई थी ना, तभी मुझे आप पसंद आ गए थे। तभी मैंने सोचा कि ऐसा क्या बहाना बनाया जाए जिससे मेरी और आपकी मुलाकात हो सके।
अरे तो आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया, वरना हम तो पहले ही आपसे मुलाकात कर लेते।
हाँ, मुलाकात तो मैं तुमसे पहले ही कर लेती, लेकिन मुझे डर लग रहा था कहीं आप मेरी बातों का बुरा ना मान जाएं।
मैडम हमारा तो काम ही यही है, तो भला हम आपकी बातों का बुरा क्यों मानते।
अरे हाँ बेटा बता, कहाँ है तेरी मम्मी?
पापा मम्मी ना डॉक्टर के साथ इस वाले कमरे में है।
अच्छा, अब तू एक काम कर बेटा, तू यहाँ से घर चला जा, तेरी मम्मी को तो आज मैं देख लूँगा।
ठीक है पापा।
संभाल कर जाना बेटा।
ठीक है पापा।
इसका मतलब मेरा बेटा बिल्कुल सच बोल रहा था कि जब मैं बॉर्डर के लिए चला जाता हूँ तो मेरी पीठ पीछे ये डॉक्टर के पास इसीलिए जाती है जिससे कि ये उनसे टाँका भिड़ा सके। आज इसको रंगे हाथों पकड़ कर ही रहूँगा मैं। अभी जाकर पकड़ता हूँ मैं इसको। अनुष्का, हो गया अल्ट्रासाउंड तुम्हारा?
अरे रोहित, तुम तुम तो बॉर्डर पर थे, फिर इतनी जल्दी यहाँ कैसे? और हाँ, तुम्हें किसने बता दिया कि मैं दवा लेने के लिए आई हूँ?
तुम्हें क्या लगा था कि अगर तुम मुझे कुछ भी नहीं बताओगी तो मुझे तुम्हारी हरकतों के बारे में पता नहीं चलेगा? अनुष्का, सब कुछ जान चुका हूँ मैं तुम्हारे बारे में।
क्या? क्या मतलब है तुम्हारा?
पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम यहाँ पर क्यों आई हो?
अरे भाई साहब, आप हॉस्पिटल में आकर ये कैसी बातें कर रहे हो? जब ये हॉस्पिटल में आई हैं तो दवाई तो लेने आई होंगी ना।
हाँ डॉक्टर साहब, सही बोल रहे हैं, मैं दवाई लेने के लिए आई थी। और हाँ, मैं अकेली नहीं आई हूँ, हमारे बेटे को भी साथ लेकर आई हूँ।
बेटे को साथ लेकर आना तो तुम्हारा सिर्फ एक बहाना है, तुम्हारा असल मकसद तो इस डॉक्टर के साथ मजे करना है।
सुनिए भाई साहब, मेरे हॉस्पिटल के अंदर आकर ये बेफजूल की बातें मत कीजिए। आप नहीं जानते कि मैं आपके साथ क्या कर सकता हूँ।
हाँ रोहित, ये तुम बेफिजूल की बातें क्यों कर रहे हो? और तुम्हें किसने बता दिया कि मैं यहाँ पर मजे करने के लिए आई हूँ? तुम्हें मेरे ऊपर बिल्कुल भी विश्वास नहीं है?
डॉक्टर साहब, आप तो चुप ही रहें तो ही अच्छा रहेगा। आप हर किसी का इलाज करते हैं ना, आज मैं आपका ऐसा इलाज करूंगा कि आपको जिंदगी में कभी भी इलाज करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या बोल रही हो तुम कि तुम यहाँ पर मजे करने के लिए नहीं आती हो? मुझे तुम्हारे ऊपर भरोसा है या नहीं है? अनुष्का, सच कहूँ ना तो मुझे तुम्हारे ऊपर बहुत भरोसा था, लेकिन आज ये सब देखने के बाद तुमने मेरा भरोसा ना पूरी तरह से तोड़ दिया है। और तुम बोल रही हो ना कि तुम यहाँ पर इलाज करवाने के लिए आई हो। अरे ये बताओ तुम मुझे कि बेडरूम के अंदर कौन डॉक्टर इलाज करता है? कौन सा इलाज किया जाता है यहाँ पर? कौन सी मशीन्स लगी हुई है यहाँ पर जो तुम्हारा इलाज करेंगी? ये डॉक्टर इलाज करेगा तुम्हारा? और हाँ, तुम मुझसे पूछ रही थी ना कि मुझे किसने बता दिया, तो मुझे ना हमारे बेटी ने बताया है फोन करके। उसने मुझे कई बार बताने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने ना उसकी बातों पर विश्वास नहीं किया। मैंने कहा वो तो बच्चा है, वो क्या जानता है इन सब चीज़ों के बारे में। लेकिन जब लगातार उसने कई बार मुझे फ़ोन किया तो मुझे भी लगने लगा कि हो सकता है मेरी पीठ पीछे मेरी वाइफ ये सब कर रही हो। तो मैंने सोचा कि इस बार जाकर के उसको रंगे हाथों पकड़ूंगा। तभी मैंने शाम की फ्लाइट पकड़ी और मैं घर आ गया। मैंने तुम्हें इसीलिए नहीं बताया था जिससे कि तुम्हें मेरे बारे में पता ना चल जाए कि मैं घर आ रहा हूं, क्योंकि अगर तुमको पता चल जाता तो शायद तुम मेरे सामने ये सब नहीं करती और ये बीमारी का बहाना भी नहीं बनाती। क्या बोलकर आई थी तुम घर से? और हमारे बेटे से क्या बोल रही थी कि तुम्हारे पेट में बहुत तेज दर्द रहता है, हर रोज तुम डॉक्टरों के पास जाती हो ना दिखाने के लिए।
क्या कहूँ मैं तुम्हारे लिए, यही सब करने के लिए जाती हूँ डॉक्टरों के पास क्या?
रोहित, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई। मैं वादा करती हूँ कि आज के बाद ऐसी गलती दोबारा नहीं करूँगी। इस बार मुझे माफ़ कर दो।
माफ, और वो भी तुम्हें। तुमने कोई टुंची मुंची गलती की है क्या जिसके लिए मैं तुमको माफ कर दूंगा? अनुष्का, तुमने बहुत बड़ा अपराध किया है, अपराध कहते हैं इसके लिए, और ये ना माफी के लायक नहीं होता है, इसलिए मैं तुमको कभी माफ नहीं कर सकता। और हाँ, याद रखना, आगे से ना तुमको मेरे घर आने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं ऐसी औरतों को अपने घर में रखना ही नहीं चाहता जो करेक्टरलेस हों, और तुम तो पूरी तरह से करेक्टरलेस हो। और हाँ डॉक्टर, तुझे भी बहुत शौक है ना औरतों के साथ में ये सब करने का, तो देख कैसे मैं तेरा ये हॉस्पिटल सील करवाता हूँ। बचेगा नहीं तेरा ये हॉस्पिटल, देख लेना तू। और चलता हूँ मैं ऐसे, घर आ मत जाना, ध्यान रखना।
अरे रोहित रोहित मेरी बात सुनो।
सर सर मेरी बात सुनिए सर।